हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्मार्ट नौकरी चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही बड़ी अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एक खुशी की खबर है आप सभी के लिए। जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टिकट फ्री दिया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों के मन में डाउट है, सर टिकट तो फ्री नहीं मिल रहा है, काफ़ी जगहों पे पैसा लिया जा रहा है, किसी भी जगह पे टिकट नहीं मिल रहा है। दोस्तों आज मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, सुप्रीम कोर्ट ने यह नोटिस जारी किया है कि टिकट के पैसे नहीं लिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तमाम चीज़ों को हम बात करेंगे। प्रवासी मजदूरों के लिए registration करना होगा, कैसे करना होगा, तमाम चीज़ों को हम देखेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ प्रूफ। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद हम बात करेंगे आगे की। तो सबसे पहले चलते हैं देखने प्रूफ। तो दोस्तों देख सकते हैं आज के ही पेपर का ये आर्टिकल है। जी हाँ दोस्तों, मजदूरों को उनके घर भेजे, पंद्रह दिनों का समय दिया सुको ने, कहा नहीं ले कोई किराया। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं आप सामने साफ दिखा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, कोई किराया नहीं लिया जाना चाहिए। पंद्रह दिनों के भीतर तमाम मजदूर भाई बहन जो देश के किसी भी कोने में हिस्से में हैं और वो अपने पैतृक गांव यानी कि अपने जो उनका नेटिव प्लेस है, जो उनका गांव है, वहां जाना चाहते हैं, तो उन्हें जो है सुरक्षित ले जाया जाए। ये सरकार की जिम्मेदारी है, केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है, स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है और आपको कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार ने कर्नाटक मॉडल से भी जो है सीख लेने की सलाह दी है। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक में भी का जो है ये सुविधा दी गई है। चलिए मैं आपको पूरा जो है विस्तार से बता देता हूँ। देख सकते हैं कोरोना वायरस के चलते लागू लॉकडाउन की वजह से मजदूरों को हुई समस्याओं पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पंद्रह दिनों के भीतर सभी को घर पहुंचाए और मजदूरों को उनकी यात्रा का भुगतान न करना पड़े। आप देख सकते हैं, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूं ताकि आपको आसानी से देखने में, सभी को उनके घर पहुंचाए और मजदूरों को उनकी यात्रा का भुगतान न करना पड़े। एक बार देख लीजिए, यहाँ पे मैं आपको बोल्ड कर देता हूं ताकि आपको जो है आसानी हो देख लीजिए, और मजदूरों को उनकी यात्रा का भुगतान न करना पड़े। जी हाँ दोस्तों, यानी कि मजदूरों को कोई भी भुगतान यानी कि टिकट का पैसा आपको बिल्कुल भी नहीं देना है। तो अगर आपने अभी तक टिकट बुक नहीं किया है या फिर आप अभी तक अगर आप जाना चाहते हैं और अभी तक आप नहीं जा पाए तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। जी हाँ दोस्तों, जस्ट आप वीडियो के नीचे जाइए, कमेंट कीजिए आपका नाम और आप कहाँ से कहाँ तक जाना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, ताकि हम आपको बता सकें अच्छे से कि कैसे आपको जो है registration करना है और आपको टिकट जो है फ्री मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर आया है। तो दोस्तों आप सभी को अगर फ्री में टिकट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, सरकार की तरफ से आपको बहुत ही बड़ी मदद मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं आगे की खबर में भी दिया हुआ है कि जस्टिस अशोक भूषण, जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस एम आर शाह की पीठ ने इन प्रवासी कामगारों की दयनीय स्थिति पर सुनवाई की। इससे पहले पांच जून को हुई सुनवाई में प्रवासी मजदूरों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई हुई थी। प्रवासी कामगारों की दुर्दशा पर स्वतः संज्ञान लेते हुए कोर्ट ने केंद्र सरकार और राज्यों को निर्देश दिए थे कि सभी प्रवासियों को पंद्रह दिनों के अंदर घर पहुंचाया जाए। कोर्ट ने कहा था कि सभी राज्यों का रिकॉर्ड पर लाना है कि वे कैसे रोजगार और अन्य प्रकार की राहत प्रदान करेंगे। प्रवासियों का registration होना चाहिए। शीर्ष अदालत ने अट्ठाईस मई को निर्देश दिया था कि अपने पैतृक स्थान पर जाने के इच्छुक सभी प्रवासी कामगारों से ट्रेन या बसों का किराया नहीं लिया जाए।
जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं अट्ठाईस मई को ही कहा गया था, लेकिन काफी जगह पे लिया जा रहा है। तो इन तमाम चीजों को देखने के लिए सरकार ने आज फिर से नोटिस जारी हुए करता है वे कहा है कि registration कीजिए, सही ढंग से कीजिए। आप दलालों के चक्कर में फंस जाते हैं दोस्तों, आपको ऐसा लगता है कि सरकार आपसे पैसे ले रही है, लेकिन आपको पैसे नहीं देना है। दलाल आपसे पैसे लेते हैं कि आप आइए registration कीजिए हमारे यहाँ पे और हम आपको फ्री ले जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं है। सरकार सिर्फ कहती है कि आप registration कीजिए ताकि आपका जो जानकारी है सरकार के पास पहुंचे, कितने यात्री यात्रा कर चुके हैं और कितने लोगों का जो है टिकट सरकार ने जारी किया है। तो दोस्तों आप दलालों के चक्कर में मत फंसिए। अगर आपको टिकट चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपको बताएंगे कैसे आपको registration करना है। फ्री में टिकट मिलेगा दोस्तों, एक रुपए का भी खर्चा आपका नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं आगे दिया हुआ सरकार एजेंसी और टेक्नोलॉजी के सहयोग से मरीजों से संपर्क में आए लोगों को सटीक पहचान की जा रही है। इसे शुरुआत स्तर पर ही संपर्क में आए लोगों को आइसोलेट कर दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि सबसे पहली बात यह दोस्तों, अगर किसी को भी किसी प्रकार की सर्दी, खांसी, बुखार ऐसा कुछ है तो उसे पहले तो टिकट नहीं दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये सरकार का पहला नियम है, क्योंकि सरकार नहीं चाहती कि किसी भी संक्रमित लोग से किसी को भी जो है ज्यादा नुकसान हो। आप सभी लोग समझ सकता है कि एक अगर डब्बे में, जी हाँ दोस्तों, अगर सत्तर यात्री बैठे हुए हैं और अगर एक कोरोना का पेशेंट वहां पे है तो आप समझ सकते हैं सत्तर के सत्तर लोग पॉजिटिव पाए जाएंगे। इसलिए सरकार ने ये नियम जो है सख्ती से पालन करने को कहा कि सर्दी, खांसी, बुखार वाले पेशेंट्स को या फिर जिनको भी है हल्का फुल्का, भले ही आपको कोरोना ना हो, ऐसा जरूरी ना हो, लेकिन अगर आपको स्वस्थ नहीं है तो आपको तो है तब तक सफर नहीं करना चाहिए। जब आप पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे तभी आप यात्रा कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको काफी खुशी दी होगी, क्योंकि दोस्तों बहुत समय से, जी हाँ दोस्तों, काफी मजदूरों का जो है कमेंट आया है, काफी भाई बहनों का जो है मैसेज आया कि सर टिकट नहीं मिल रहा है, टिकट के पैसे बहुत ज्यादा मांगे जा रहे हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको टिकट नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको ये सब दलाली का चक्कर छोड़ दीजिए, आपको एक रुपया खर्चा नहीं करना है, आप सीधा registration कीजिए, आपको फ्री में टिकट मिलेगा। तो दोस्तों ज्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और आपको जो पूछना है आप पूछ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कहां से कहां तक की कौन सी ट्रेन चल रही है, कहां पे registration करना है और कैसे आपको जो है आपके गाँव पे फ्री में पहुंचाया जा रहा है। तो उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे अगर पहली बार आए तो लाल वाला बटन दबा के सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि रेलवे से जुड़ी कोई भी खबर आती है तो उसकी सबसे पहली जानकारी हम लेकर आते हैं आपके लिए स्मार्ट नौकरी चैनल पर। Thank you so much. और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, भूलिएगा मत दोस्तों, ताकि काफी लोगों की मदद हो जाएगी। आपके एक शेयर से कुछ होगा नहीं, ये होगा कि काफी लोग ऐसे हैं जिनको लाखों, जी हाँ दोस्तों, जिन्हों काफी लोग रुपए खर्चा करके, जी हाँ दोस्तों, काफी परिवार के साथ पांच पांच हजार रुपए देके टेम्पो से जा रहे हैं, कुछ लोग जो है छह छह हजार, बारह बारह हजार रुपए देके प्राइवेट गाड़ियों से जा रहे हैं। उन सभी मजदूरों का जो है पैसा बच सके और वो जो है ये फ्री, जी हाँ दोस्तों, सरकार द्वारा दी जा रही है सुविधा का लाभ उठा सके। Thank you so much.